नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज खबर कार्यक्रम। यहाँ बहुत ज़रूरी है कुछ चीज़ों की क्रोनोलॉजी को समझना, यानी किस तरह से घटित हो रही हैं हमारे आपके समाज में घटनाएं, चीज़ें जो सामने आ रही हैं वह बहुत दिलचस्प हैं, डराने वाली भी हैं, लेकिन हम और आप कितना भी चाहें यह रुकने वाली नहीं है। इसलिए बहुत ज़रूरी है आज की तारीख में हमें और आपको यह समझना कि आज न संविधान बदलने की ज़रूरत है, न देश का कानून बदलने की ज़रूरत है और ना ही बड़े पैमाने पर कत्लेआम या दंगा करवाने की ज़रूरत है। अब मॉडल बदल गया है। नफ़रत का जो मॉडल चल रहा है देश में, इसमें जो नया नॉर्मल बना है उसका उदाहरण कर्नाटक से लेकर मध्य प्रदेश से लेकर खुद देश की राजधानी में देखने को मिल रहा है। इसमें समझना यह ज़रूरी है कि जो लोग नफरत फैलाना चाहते हैं, फैला रहे हैं, इनके पास ज़बरदस्त सत्ता है और यह सब कुछ कानून के दायरे में ही हो रहा है। ये जब कार्यक्रम करना चाहते हैं दिल्ली में, देश की राजधानी में, इन्हें ज़रूरत ही नहीं है कि यह पुलिस प्रशासन से अपने कार्यक्रम के लिए इजाज़त लें। बिना इजाज़त लिए बुराड़ी में जिस तरह से हिंदू धर्म संसद हुई, जिसमें बेल पर बाहर आए yeti narasimhanand ने नफरत का अंबार लगा दिया, घिनौने वक्तव्य दिए, मुसलमानों के कत्लेआम की बात की, सब कुछ किया और कानून वहीं का वहीं खड़ा रहा। देश की पुलिस वहीं की वहीं खड़ी रही, कहीं कुछ नहीं हुआ। यह हमारे भारत का नया नॉर्मल है। आग में तपी पत्रकारिता दागती है सवाल दर सवाल। अब देखिए, इसमें हम और आप हो सकता है सोच के थोड़े परेशान हो जाएं कि मामला शुरू कर्नाटक से हो रहा है या फिर खत्म दिल्ली में हो रहा है। दरअसल ये ना कहीं से शुरू हो रहा है ना कहीं से खत्म हो रहा है। इसका बहुत सीधा सा हिसाब है कि वह नफरत की जो एजेंट हैं, नफरत की जो पॉलिटिक्स है, वह दरअसल हमें, आपको, हमारे देश को चेक कर रही है, देख रही कि कितना गर्म हम और आप झेल पाएंगे, क्या नया नॉर्मल बनेगा, कहाँ देश नफरती उन्माद में ठहरेगा। वरना यह अकारण नहीं है कि कर्नाटक में जो सारा का सारा मामला शुरू हुआ hijab से, वह धीरे-धीरे पहुंचा मुसलमानों के आर्थिक बायकॉट में। वहां कहा गया कि हिंदू मंदिरों के आसपास, उनके आयोजनों के आसपास मुसलमान व्यापारी होने ही नहीं चाहिए, उनकी दुकान होनी ही नहीं चाहिए। और अब मामला हलाल और झटके पे अटका हुआ है। यह छोटी-छोटी चीजें बहुत सोच समझकर एक बड़े टारगेट की तरफ देश को, देश के संविधान को, देश के लोकतंत्र को ले जाने की साजिश का हिस्सा है। हमें बहुत साफ दिखाई दे रहा है कि देश के कुछ कोनों को, कुछ हिस्सों को बिल्कुल टारगेट किया गया है और यहाँ पर कंपटीशन चल रहा है कि कौन कितनी ज़्यादा नफरत फैला सकता है, कौन कितना ज़्यादा खौफ तारी कर सकता है मुसलमानों के खिलाफ, पत्रकारों के ऊपर और बाकी समाज के खिलाफ। यह अकारण ही नहीं है कि उसी तरह की राजनीति, उसी तरह से मुसलमानों को निशाने पे लेने में मध्य प्रदेश होड़ लेता है कर्नाटक से, फिर दिल्ली तक मामला पहुंचता है। गाजियाबाद में हमने देखा किस तरह से नवरात्र के इर्द गिर्द बाकायदा ऐलान किया जाता है पहले सरकारी मशीनरी द्वारा कि यहाँ पर कुछ भी मांस मछली नहीं बिकेगा। फिर प्रशासन थोड़ा पीछे होता है, तब बजरंग दल सरीखे संगठन सामने आते हैं और कहते हैं कि अगर बेचा गया, दुकान खुली तो हम इसे निपटेंगे। यह जो भाव है, यह भाव निश्चित तौर पर डराने वाला है और यह बता रहा है कि देश में कुछ लोगों के लिए, नफरत फैलाने वाले लोगों के लिए नया नॉर्मल यह है कि कानून इन्हें रोकता नहीं है। अब मिसाल के तौर पर देखिए कि जिस तरह से बिना परमिशन के, बिना इजाज़त के देश की राजधानी दिल्ली के बुराड़ी में तथाकथित हिंदू धर्म संसद हुई, ये उन्हीं लोगों ने की जो पिछले कुछ समय से ऐलान के साथ नफरत फैलाते हैं, हिंदुओं को उकसाते हैं और कहते हैं कि उनका प्रमुख दुश्मन मुसलमान है। दिल्ली के बुराड़ी में जो हुआ वह हमारे और आपके लिए, देश के भविष्य के लिए निश्चित तौर पर गहरी चिंता का सबब है। वजह यह कि बहुत आराम से दिल्ली पुलिस ने कह दिया कि इसकी तो परमिशन नहीं थी, जबकि हम सब जानते हैं कि बिना परमिशन के इतना बड़ा आयोजन अगर हो रहा है तब तुरंत लोगों को गिरफ्तार किया जाना चाहिए था, जो कि दिल्ली पुलिस ने नहीं किया। और अब आप देखिए कि इस नफरत फैलाने वाली जो संसद हुई, इस पर रिपोर्टिंग करने के लिए जो पत्रकार पहुंचे, उन पत्रकारों के साथ कैसा सुलूक किया गया।
मैं यहाँ newslaundary की जो बहादुर पत्रकार शिवांगनी सक्सेना है, रोहिणी भट्ट हैं और बाकी जो पत्रकार वहाँ पहुँचे जिन्होंने बहुत दिलेरी से रिपोर्टिंग की, सारे डर और खौफ को किनारे करते हुए उन्हें सलाम पेश करना चाहती हूँ, क्योंकि इन लोगों की बदौलत पत्रकारिता पर आस लोगों की बनी हुई है और शायद यही वजह है कि इन्हें सीधे-सीधे निशाने पर लिया। अब आप देखिए, इस धर्म संसद का आयोजन करने वाले सेव india फाउंडेशन के प्रीत सिंह और पिंकी चौधरी जैसे संगठन, जिन्होंने बुराड़ी में इसका आयोजन किया, जिसमें yeti narasimhanand सरस्वती को बुलाया गया, वही नरसिंहानंद सरस्वती जिनको गिरफ्तार किया गया था, जो जमानत पर रिहा हुए, जो तमाम महिलाओं और ख़ास तौर से हिंदू महिलाओं और भाजपा की महिला नेताओं के खिलाफ जहर उगल लगातार उगलते रहे हैं, वह यहाँ मुख्य वक्ता थे। उन्होंने वही किया जो वो लगातार करते आए हैं। उसके साथ-साथ उनके साथ यहाँ पर मुख्य वक्ता के तौर पर सुदर्शन न्यूज के संपादक सुरेश चौहान भी मौजूद थे। अब आप देखिए, मंच से बाकायदा आह्वान किया गया। उन्होंने जैसे ही पहचाना newslaundary की शिवांगनी को, क्योंकि शिवांगनी लंबे समय से दिल्ली में जब जब ये लोग नफरत फैलाने आए हैं, तमाम अन्य पत्रकारों के साथ मौजूद रही हैं, इन्हें बेनकाब करती रही हैं। 8 अगस्त 2021 को जंतर मंतर पर जब इसी संगठन ने मुस्लिम विरोधी प्रदर्शन किया था, देश के संविधान की धज्जियां उड़ाई थी, तब उन्होंने रिपोर्ट किया था, जिस रिपोर्ट के आधार पर संगठन के आयोजकों प्रीति सिंह और पिंकी चौधरी की गिरफ्तारी हुई थी, उनके खिलाफ मामला बना था। वहां पर मंच से ऐलान किया गया, इनके खिलाफ नफरत वाली बातें कही गईं और उसके बाद भीड़ उतारू हो गई इन पत्रकारों को निपटाने के लिए। बहुत ही दूसरे ढंग का माहौल बन गया। हैरानी की बात यह है कि पुलिस बड़ी मुश्किल से सक्रिय हुई और उसे लगा कि देश की राजधानी में अगर पत्रकारों के साथ कुछ हो जाएगा तो शायद बड़ा हंगामा हो जाएगा। उसने अपने वैन में इन लोगों को बैठाया, लेकिन आयोजकों के खिलाफ कोई कार्रवाई कुछ भी नहीं किया गया। आयोजन वैसे ही चलता रहा। बाद में 3 एफआईआर हुई, जिसमें से एक एफआईआर आर्टिकल 15 और पत्रकार मीर फैजल के खिलाफ हुई है। यह आलम है कि एक आयोजन जो पूरी तरह से गैरकानूनी, पूरी तरह से नफरत फैलाने वाला, देश के कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है, वह होता है। पुलिस प्रशासन, देश की संसद, जहां पर बैठे हुए हैं प्रधानमंत्री, संसद चल रही है, सब कुछ होता रहता है, पूरी खामोशी बनी रहती है। और यह खामोशी यह बताने के लिए है कि हम तुम्हारे साथ हैं, तुम्हें जो भी करना है तुम करते रहो, तुम्हारा बाल बाका भी नहीं होगा।
यह जब माहौल देश की राजधानी में है तो हम और आप सहज ही सोच सकते हैं कि देश के अन्य हिस्सों में क्या हो रहा होगा। सवाल सिर्फ मुसलमानों का ही नहीं है, सवाल देश के तमाम अल्पसंख्यकों का है। और इसका एक उदाहरण, एक बानगी हमें देखने को मिली जम्मू में। अब जम्मू में देखिए कि वहाँ पर एक स्कूल में एक सिख लड़की को सर ढक के आने से मना कर दिया गया। वह कृपान लेकर आ रही थीं, उन्हें जो स्कूल प्रशासन है, जो कॉलेज प्रशासन है, उसने बाहर कर दिया। यह खबर और उनके जो परिजन हैं उनका गुस्सा आप देखिए।
अमृतपान किया जाता है, उसको ये डायरेक्शन दी जाती है, आप सिर नंगा कहीं बाहर नहीं घूमोगे, सिर नंगा नहीं रहोगे, ये पांच ककार के धारनी रहोगे, जीते जी इनसे आप दूर नहीं उठेंगे। तो जो बच्ची यहाँ पर आई, दुपट्टा लेके आई, सूट पहन के आई, कमीज सलवार, तो कड़ा पहना था, कृपान पहनी थी। यहाँ स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन उसको बुलाया, एडमिनिस्ट्रेशन ने उसको ये कहा कि ये तो दुपट्टा पहन के नहीं आ सकती, तू अपने कड़े का साइज छोटा करेगी, कृपान वो पहन के आएगी जो कृपान खुल नहीं सकती। मैं पूछना चाहता हूँ, कृपान ऐसी कौन सा कोई न्यूक्लियर वेपन है जो उस बच्ची ने खोल के अंदर क्लास में वो वेपन चला लेना था, बाकी उसकी जो क्लास फेलो उसको नुकसान होता, छोटी कृपान से क्या नुकसान होता। तो उसके फादर आए, जब उनसे बात हुई उन्होंने कहा जी चलो हम ये बात करते हैं, कड़ा आप अगर कहते हो छोटा कर लो मैं वो भी कर लेता हूँ, कृपान छोटी कर लो वो मैं भी कर लेता हूँ, लेकिन अगर आप कहते हो दुपट्टा छोड़ दो, हम सिर्फ नंगे बच्ची को स्कूल में नहीं आ सकती मेरी बच्ची, ये हमारे लिए मैंडेटरी है सिख फेथ के लिए, इसके बिना ये नहीं आ सकती। उन्होंने कहा फिर आप ऐसा कीजिए, आप टीसी ले जाइए।
आप समझिए कि मामला सिर्फ एक अल्पसंख्यक तक नहीं रुकेगा। यहाँ पर जिस तरह से बड़े पैमाने पर सिख समाज में आक्रोश आया, जिस तरह से उन्होंने खुलेआम कहा कि हमें देश का कॉन्स्टिट्यूशन अपनी रिलीजियस आइडेंटिटी को मेंटेन करने, उसे उसके साथ जिंदा रहने का हक देता है, उस हक को यह लोग छीन नहीं सकते। तो मामला धीरे-धीरे फैलता जा रहा है। एक ही रंग में, एक ही ढंग से पूरे देश को रंगने की जो कोशिश है, उससे आप कब तक बचेंगे, हम कब तक बचेंगे, यह कुछ भी कहा नहीं जा सकता। यह हमला चारों तरफ फैला हुआ है। ये उन तमाम लोगों पर है जो सच के साथ खड़े हुए हैं, निर्भीकता से अपना काम कर रहे हैं। इसकी ताज़ा मिसाल उत्तर प्रदेश में भी देखने को मिली, बलिया में, जहां उत्तर प्रदेश बोर्ड का जो paper leak हुआ वह मामला सामने आया। वह मामला पत्रकारों, हिम्मती पत्रकारों के जरिए सामने आया। बलिया प्रशासन ने जो नकल माफिया है उस पर कार्रवाई करने के बजाय जिन लोगों ने यह खुलासा किया, जिन पत्रकारों ने यह खुलासा किया, अमर उजाला के अजीत कुमार ओझा, दिग्विजय सिंह और राष्ट्रीय सहारा के पत्रकार मनोज कुमार झब्बू को गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया गया। अब देखिए, जो पुलिस प्रशासन कर रही है उसे खुलकर वहां की जो नई सरकार बनी है योगी आदित्यनाथ की, उसका समर्थन उसे प्राप्त है। वहां से अभी तक किसी का भी कोई बयान नहीं आया कि क्यों यहां पर इन पत्रकारों को गिरफ्तार किया गया। सुकून की बात यह है कि पूरे इलाके के पत्रकार इसे लेकर बहुत गुस्से में हैं। वहां पर जबरदस्त प्रदर्शन हुआ इन पत्रकारों की रिहाई की मांग को लेकर और अमर उजाला ने भी अपनी चुप्पी तोड़ी और अपने गिरफ्तार पत्रकारों के पक्ष में खड़े हुए। बलिया में जिस तरह से पत्रकारों ने अपने साथी पत्रकारों के पक्ष में धरना प्रदर्शन किया, आंदोलन किया, वह निश्चित तौर पर भारत के लोकतंत्र को बचाने वाली एक पहल दिखाई देती है। वे खुलकर सामने आ रहे हैं और शायद यही सबको करना बहुत ज़रूरी है। इसी क्रम में देश की राजधानी दिल्ली में जिस तरह से तीन चार पत्रकारों को निशाने पे लिया गया, जिस तरह से धर्म संसद के नाम पर जो अधर्म हुआ, उस पर भी यहाँ पर पत्रकार संगठन सामने आए हैं और digipub जैसी संस्था ने खुलकर कहा है कि पत्रकारों को धर्म के नाम पर चिन्हित करना, उनके ऊपर हमला करना बहुत खौफनाक नज़ीर है। और ऐसा लगता है कि देश की राजधानी दिल्ली में भी इसके खिलाफ एक आयोजन होगा। दोस्तों, यह समझना ज़रूरी है कि आखिर ये नफरत फैलाने वाले एजेंट चाहते क्या हैं, वह क्यों इस तरह से एक के बाद एक इस तरह के मुद्दों को सामने ला रहे हैं जिनका आपसे, हमसे और इस पूरे देश से कोई वास्ता नहीं है। हम सदियों से साथ रहते आए हैं और यह एक हकीकत है। इस देश को छोड़कर कोई इतने बड़े पैमाने पर कहीं नहीं जा सकता। वजह क्या है? वजह बहुत साफ है। वह चाहते हैं कि नफरत को, ये जो एक्सक्लूजन है कि हिंदू और मुसलमान बिल्कुल अलग-अलग हो जाएं, मुसलमान ईसाई अलग-अलग हो जाएं, सिख अलग हो जाएं, ये जो हमारी साझी विरासत है इसे तोड़-तोड़ कर खंडित करके वह चाहते हैं कि दूसरे ढंग का भारत बने। जो न्यू india, जो नया भारत बनाने का कॉन्सेप्ट है, वह दरअसल विखंडित भारत के आधार पर है। और इसके लिए यह धीरे-धीरे नफरत को इस तरह से फैला रहे हैं कि वह हमारे आपके सबके जीवन का ऐसा हिस्सा बन जाए कि हमें और आपको लगे ही ना कि इससे क्या फर्क पड़ेगा। शायद यह जो टेस्टिंग है भारतीय लोकतंत्र की कि कितनी दूर तक नफरत को इंस्टीट्यूशनलाइज कर सकते हैं, कोई भी संस्था इसके खिलाफ बोलने को तैयार नहीं। देश में सुप्रीम कोर्ट है, हाई कोर्ट है, तमाम संस्थाएं हैं, देश में संसद है, विधानसभा है, लेकिन आप देखिए जैसे ही मामला नफरत का आता है, वहां पर नफरत के खिलाफ स्टैंड लेने में ये तमाम संस्थाएं पूरी तरह से नाकाम दिखाई देती हैं। और शायद इसी से ये नफरत के जो एजेंट हैं, जिन्होंने भारतीय राजनीति पर कब्जा कर रखा है और भारतीय अर्थव्यवस्था पे जिनका कब्जा होता दिखाई दे रहा है, वह इस नए नॉर्मल को ही नए india की तस्वीर में तब्दील करना चाहते हैं। इसी बीच जो कुछ खबरें आ रही हैं उन पर ध्यान देना ज़रूरी है। आखिरकार दिलेर पत्रकार राना अयूब को दिल्ली हाई कोर्ट ने इजाज़त दी कि वह विदेश जा सकती हैं। हम सब जानते हैं कि उन्हें किस तरह से पुलिस प्रशासन ने, पूरी एजेंसियों ने निशाने पर लिया और उन्हें जो बाहर जाना था ऐन मौके पर रोका गया। इसी बीच एक और खबर पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। वह खबर हमारे दौर के एक अहम फिल्मकार के बारे में है, आनंद पटवर्धन। उन्हें outstanding achievement award, North America की जो सबसे बड़ी डॉक्यूमेंट्री फिल्म फेस्टिवल है, हॉट डॉक्स फेस्टिवल, उसने यह पुरस्कार देने की घोषणा की है। आनंद पटवर्धन हमारे दौर में एक ऐसे फिल्मकार हैं जो बहुत लंबे समय से जो मौजूदा संकट है भारतीय लोकतंत्र का, हमारे समाज का, उस पर बहुत पैनी नज़र रखते हैं। बहत्तर साल के आनंद पटवर्धन अनगिनत बेमिसाल डॉक्यूमेंट्री इस देश को और दुनिया को दे चुके हैं। बहुत से पुरस्कार उन्हें मिले हैं। उनकी कुछ फिल्में जिनका जिक्र बहुत ज़रूरी हो उठता है, उसमें बॉम्बे हमारा शहर जो 1985 में आई थी, उसके बाद उन मित्रा दी याद जो 1990 में आई थी, राम के नाम उन्नीस सौ बानवे में, बाबरी मस्जिद ध्वंस के बारे में उससे ठीक पहले की पूरी की पूरी क्रोनोलॉजी को हमारे सामने रखती है। फिर आई पिता पुत्र और धर्मयुद्ध पचानवे में, युद्ध और शांति 2002 में जो परमाणु पूरा का पूरा उन्माद पैदा किया था उसके बारे में, और फिर जय भीम कॉमरेड 2011 में, और 2018 में वह एक वेब सीरीज विवेक रीजन लेकर आए। आनंद पटवर्धन हो या वो तमाम पत्रकार या वे तमाम मजदूर जो भारतीय लोकतंत्र को बचाने के लिए अपने अपने क्षेत्र में सक्रिय हैं, वह आस जताते हैं कि नफरत की क्रोनोलॉजी कुछ भी हो, नया नॉर्मल कितनी ही तेज़ी से बनाने की कोशिश क्यों ना चल रही हो, उसके खिलाफ भी लोग लामबंद हैं। शुक्रिया।